नमस्कार, मैं हूं नेहा शर्मा और स्वागत है आपका kundli tv पर। Monthly Rashifal में अब हम बात करेंगे अगली राशि वृश्चिक की। इसकी जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं नरेश कुमार जी। स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
जी नरेश जी, अक्टूबर मंथ की राशि फल में हम बात करें वृश्चिक राशि की, लेकिन सबसे पहले आपसे जानकारी लेना चाहेंगे गोचर की।
देखिए नेहा, ये जो कुंडली लगी है ये पहली अक्टूबर की लगी है। पहली अक्टूबर को वृश्चिक राशि के जातकों के जातकों के लिए ग्रहों की स्थिति इस तरह की है। ये हमने वृश्चिक लगन लगाया है, लेकिन जिनकी चंद्रमा जिनका चंद्रमा वृश्चिक राशि का है या जिनकी नाम राशि वृश्चिक है, उनके लिए भी ये राशिफल सेम एप्लीकेबल होगा, क्योंकि ग्रहों की स्थिति इसी तरह से रहेगी और बाद में जो राशि परिवर्तन होना शुरू होगा या ग्रहों का परिवर्तन होना शुरू होगा वो अपनी जगह पर रहेगा। सबसे पहला जो राशि परिवर्तन हो रहा है, ग्रहों का परिवर्तन हो रहा है, वो दो अक्टूबर को हो रहा है। शुक्र यहाँ पर बारहवें भाव में गुजर रहे हैं और ये शुक्र दो अक्टूबर को यहाँ पर आ जाएंगे लगन में। यहाँ पर शुक्र की पोजीशन जो है वो अच्छी होती है। हालांकि यहाँ पर भी बारहवें का दोष नहीं लगता शुक्र को, लेकिन शुक्र जो है वो लगन में आ जाएंगे। इसी दिन बुध का राशि परिवर्तन होगा नेहा।
जी।
बुध बारहवें भाव से गुजर रहे हैं पहली अक्टूबर को। दो अक्टूबर को बुध भी यहाँ पर आ जाएंगे यहाँ पर, लेकिन ये आगे नहीं जाएंगे, ये पीछे जाएंगे क्योंकि ये वक्री अवस्था में चल रहे हैं। पहली अक्टूबर को गुरु, शनि, बुध तीनों वक्री अवस्था में थे। इनमें से गुरु बुध जो है वक्र अवस्था में चलते हुए अपनी राशि बुध यहाँ पर आ जाएंगे कन्या राशि में ग्यारहवें भाव में। और ग्यारह अक्टूबर को जो राशि जो हो, होने जा रहा है, गुच जो प्लानिटरी इवेंट होने जा रहा है वो होने जा रहा है शनि का। शनि यहाँ पर वक्री चल रहे हैं, वो ग्यारह अक्टूबर को मार्गी हो जाएंगे, मकर राशि में आगे को चलना शुरू कर देंगे। पहले पीछे को चल रहे थे या वक्र अवस्था में थे, तो ये आगे चलना शुरू कर देंगे। इसके बाद जो राशि परिवर्तन होगा नेहा वृश्चिक राशि के जातकों के लिए, यहाँ पर सूर्य ग्यारहवें भाव में थे, ये यहाँ पर बारहवें भाव में आ जाएंगे सत्रह अक्टूबर को।
जी
उसके अगले ही दिन अठारह अक्टूबर को बुध जो है यहाँ पर वो मार्गी हो जाएंगे और बुध जो है यहाँ पर ग्यारहवें भाव में ही रहेंगे और गुरु भी इसी दिन मार्गी होंगे। पहले शनि मार्गी होंगे ग्यारह अक्टूबर को, फिर बुध और गुरु अठारह अक्टूबर को दोनों एक ही दिन मार्गी हो जाएंगे। अगला जो इवेंट होने जा रहा है एस्ट्रोलॉजिकली वो होने जा रहा है मंगल का। मंगल बाईस अक्टूबर को यहाँ पर आकर राशि परिवर्तन कर जाएंगे। तो इस तरीके से ये जो गोचर है वृश्चिक राशि के लिए ग्रहों का इस तरीके से रहेगा। कुछ ग्रह मार्गी होंगे, कुछ वक्री होंगे, कुछ राशि परिवर्तन करेंगे। मंगल, बुध और शुक्र का राशि परिवर्तन होगा। बुध, गुरु और शनि वक्री से मार्गी हो जाएंगे और इनको इसी तरीके से इसका फल मिलेगा।
जी, तो चलिए अब बात करेंगे तिथियों की। कुछ तिथियां हैं जो वृश्चिक राशि वालों को ध्यान में रखनी चाहिए। नरेश जी, उसके बारे में आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए नेहा, ये जो चंद्रमा होता है ये मन का कारक ग्रह होता है।
जी।
इसी से हमारी भावनाएं जो हैं वो चलती हैं। हम गुस्सा होते हैं या हम खुश होते हैं तो उसमें चंद्रमा की बड़ी भूमिका होती है। ये चंद्रमा पंद्रह दिन में बढ़ जाता है, पंद्रह दिन में घट जाता है। तो ये बहुत चंचल है और जब ये चंद्रमा कुंडली में चौथे, आठवें या बारहवें भाव में गोचर करता है तो स्थिति आपके लिए थोड़ी सी अनफेवरेबल रहती है। तो आप डेट्स को नोट करिए, वो डेट्स आपको निश्चित तौर पर याद रखनी है। सबसे पहली जो डेट्स हैं वो सात और आठ अक्टूबर की हैं। चंद्रमा आपकी कुंडली में सात और आठ अक्टूबर को यहाँ पर होंगे बारहवें भाव में। ये भाव हॉस्पिटलाइजेशन का भाव है, ये भाव खर्चे का भाव है, ये भाव वैसे विदेश का भी भाव है, ये निंद्रा का भी भाव होता है, बेड कंफर्ट का भाव यही होता है। तो यहाँ से जब चंद्रमा गुजरते हैं तो आपको डिस्टर्ब करते हैं। ये दो तिथियाँ आपको निश्चित तौर पर नोट रखनी चाहिए। उसके बाद की जो तिथियाँ हैं नेहा, वो है सोलह और सत्रह। सोलह और सत्रह को चंद्रमा आपकी कुंडली में यहाँ पर रहेंगे। सोलह और सत्रह अक्टूबर को वो तिथियाँ आपको नोट रखनी चाहिए। ये भाव सुख स्थान है। जब चंद्रमा यहाँ से गुजरते हैं तो ये पीस ऑफ माइंड यहाँ से देखा जाता है, ये डिस्टर्बेंस होती है यहाँ पर जब चंद्रमा गुजरते हैं। यहाँ पर प्रॉपर्टी का यदि आपने कोई काम सोच रखा है इन दो दिनों में तो आप जो है वो निश्चित तौर पर उसको टालिए, क्योंकि ये जो डेट्स हैं वो आपके लिए फेवरेबल नहीं है। तीसरी जो डेट्स हैं वो है यहाँ पर जब मिथुन राशि में चंद्रमा होंगे वो आ जाएंगे अष्टम भाव में आपकी कुंडली में। और अब मैं अपने दर्शकों को बताऊं कि अष्टम भाव में सोलह और सत्रह अक्टूबर को चंद्रमा होंगे। ये भाव जो होता है वो होता है सडन लॉस का भाव, ये दुर्घटना का भाव होता है।
जी।
जब चंद्रमा यहाँ से गुजरते हैं तो आपको थोड़ा सा व्यथित करते हैं, दुर्घटना होने के योग बने रहते हैं इन दो दिनों में। महीने में दो ही दिन ऐसे होते हैं जब चंद्रमा आपकी कुंडली में अष्टम भाव में गोचर कर रहे होते हैं। तो उन दो दिनों में आप गाड़ी जो है वो थोड़ी सी धीमे चलाएं, देखकर चलें, सामने से कोई टक्कर ना मार दें या आप ना किसी को टक्कर मार दें। तो ये जो छः डेट्स हैं नेहा, सात, आठ, सोलह, सत्रह और छब्बीस और सत्ताईस, वो डेट्स जो हैं इस राशि के जातकों को खास तौर पर ध्यान में रखनी है महीने की। अदरवाइज बाकी जो है विश्लेषण हम ग्रहों के प्रभाव का करेंगे, लेकिन ये जो छः डेट्स थी वो बड़ी इंपॉर्टेंट है इनके लिए।
जी, तो चलिए अब ओवरऑल बात करते हैं नरेश जी कि वृश्चिक राशि के लिए ओवरऑल कैसा रहने वाला है।
देखिए, यदि नेहा हम बात करते हैं इनकम, स्टार्टिंग हम शुरू करेंगे इनकम से, या प्रोफेशनली या इनकम किस तरीके की रहेगी।
जी।
तो महीने की शुरुआत में यदि हम देखते हैं तो सूर्य पहले सत्रह दिन यहाँ पर रहेंगे आय वाले भाव में। कर्म स्थान के स्वामी का आय स्थान में जाना अच्छा होता है, एक तरीके से ये फेवरेबल पोजीशन है सूर्य की। सूर्य यहाँ पर पूर्ण दिग्बली होते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जाकर उनका बल जो है वो कायम रहता है। तो पहले हाफ में अच्छा है, दूसरे हाफ में उनके लिए अच्छा है जिनका कारोबार एक्सपोर्ट से जुड़ा हुआ है, जो एमएनसी में काम करते हैं, जिनकी इनकम का सोर्स बाहर से है, उनके लिए थोड़ी सी स्थिति अच्छी है, क्योंकि कर्म स्थान का मालिक जो है वो बारहवें स्थान में चला गया है। बारहवां स्थान कहने को खर्चे का भाव होता है, लेकिन ये भाव विदेश का भाव भी होता है। तो जिनका काम एक्सपोर्ट से जुड़ा हुआ है, जिनकी जो एमएनसी में काम करते हैं, उनके लिए स्थिति अच्छी है। आ, हालांकि उनके लिए स्थिति अच्छी नहीं है जो सरकारी कर्मचारी हैं। नेहा, ये जो भाव है सूर्य का ही भाव है इनकी कुंडली में, सूर्य सत्ता का कारक ग्रह होता है। जब सत्ता का कारक ग्रह जाकर नीच राशि में बारहवें स्थान में बैठ जाता है तो वीक हो जाता है। तो सरकारी कर्मचारी जितने भी हैं उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत वाली स्थिति रह सकती है। अदरवाइज बाकी जो प्राइवेट काम कर रहे हैं, जिनका काम का संबंध विदेश से है, उनके लिए स्थिति अच्छी है। बुध यहाँ पर आ गए हैं, यहाँ पर अपनी राशि में आ गए हैं। ये ग्यारहवां भाव है। बुध इस भाव में अपनी राशि में आकर पहले वक्री होंगे, फिर मार्गी हो जाएंगे। जब मार्गी हो जाएंगे यहाँ पर तो आय बढ़ाने वाला काम करेंगे। गुरु यहाँ पर नौवीं दृष्टि से इस भाव को देख रहे हैं, इस भाव के कारक है, अपने भाव जिसके कारक हैं वो उसको देख रहे हैं। गुरु बुध यहाँ पर है तो इनकम के लिहाज से स्थिति थोड़ी सी अच्छी है, बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली स्थिति नहीं है। थोड़ा सा संयम से काम लेकर चलेंगे और अपना काम को ईमानदारी से करेंगे तो चीज़ें ठीक रहेंगी इनके लिए।
तो ये तो ये प्रोफेशन और इनकम की बात, आगे हम बात करेंगे हेल्थ से संबंधित। तो हेल्थ से संबंधित हम जानकारी लेंगे कि वृश्चिक राशि के लिए कैसा अक्टूबर का मंथ रहेगा।
देखिए नेहा, ये जो भाव होता है छठा भाव, ये ऋण रोग शत्रु का भाव होता है, यहाँ से बीमारी देखी जाती है। तो यहाँ पर लगन के मालिक भी मंगल है, इस भाव के मालिक भी मंगल है। स्थिति इसलिए थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी नहीं है क्योंकि इस भाव के लिए यदि हम ओवरऑल देखते हैं तो मंगल गोचर कर रहे होंगे ग्यारहवें भाव में। लगन के मालिक का ग्यारहवें जाना अच्छा एक तरीके से, क्योंकि ये बाईस को ही राशि परिवर्तन करेंगे, बाईस से पहले यहीं पर रहेंगे। लगन के मालिक का ग्यारहवें जाना अच्छा, लेकिन छठे के मालिक का छठे से छठे जाना अच्छा नहीं।
जी।
ये छठा भाव है, ये भाव जो है वो छठे से छठा है, तो ओवरऑल स्थिति अच्छी है, लेकिन सेहत के लिहाज से स्थिति अच्छी नहीं है। उसका कारण यह है, मंगल यहाँ पर रहेंगे तो एक दो तीन चार यहाँ पर देखेंगे, ये ईटिंग हैबिट्स का भाव है। खाने पीने में आप लोग गड़बड़ करेंगे तो स्थिति थोड़ी सी गड़बड़ हो सकती है। आपको खाने में खास तौर पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। दूसरी बात, यहाँ पर अष्टम भाव जो है ये सडन लॉस और बीमारी का भाव जो होता है, वो दो डेट्स तो हमने जो दी हैं वो दी हैं, लेकिन इस भाव के मालिक जो है वो वक्र अवस्था में चल रहे हैं और ये 18 तक वक्र अवस्था में रहेंगे। जब वक्र अवस्था में इस भाव के मालिक हैं तो सडन इस भाव से जो रिलेटेड रिजल्ट हैं वो सडन ही मिल सकते हैं। तो गाड़ी धीमे चलाइएगा, कहीं कोई दुर्घटना का योग आपके लिए 18 अक्टूबर तक निश्चित तौर पर बना हुआ है, क्योंकि इस भाव ये सडन लॉस का ही भाव होता है। जब वक्री हो जाता है और ख़ास तौर पर यदि आपकी कुंडली में बुध वक्री है तो आपको ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि वक्री ग्रह आपकी कुंडली में जब वक्री हैं और जब वो ट्रांजिट में वक्री होते हैं तो वो सडन रिजल्ट दे देते हैं। तो ऐसे कई जातक होंगे वृश्चिक राशि के जिनको सडन रिजल्ट मिले होंगे, खासतौर पर इस भाव से रिलेटेड या इस भाव से रिलेटेड ग्यारहवें भाव, क्योंकि शनि वक्री चल रहे हैं इनकी कुंडली में गुरु वक्री चल रहे हैं तो आपको पंचम से रिलेटेड या दूसरे भाव से रिलेटेड सडन रिज़ल्ट मिले होंगे। तो बुध से रिलेटेड जो है वो सडन रिज़ल्ट मिल सकते हैं, या तो सडन आय बढ़ सकती है या सडन नुकसान भी हो सकता है। तो सडन नुकसान के लिए यहाँ पर अष्टम भाव देखा जाता है तो आप गाड़ी ज़रूर धीमे चलाइए, दुर्घटना के योग बन रहे हैं।
जी, इसी के साथ बात करेंगे अक्टूबर मंथ में जो वृश्चिक राशि है, वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनके रिश्तों पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखिए नेहा, रिश्ते जो है वो ऑलरेडी थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है। उसका कारण यह है केतु लगन में है, ये डिससेटिस्फैक्शन देता है। केतु जब लगन में होता है आप चीज़ों को लेकर सेटिस्फाई नहीं होते, आप इरिटेट होते रहते हैं किसी ना किसी चीज़ को लेकर, आप चेज़ करते हैं, आप में वो इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट ये है कि आप किसी भी चीज़ की गहराई में जाते हैं और आप उसको फाइंड आउट करते हैं तो आप आपको लर्निंग मिलती है। लेकिन इसका नेगेटिव इम्पैक्ट ये है कि आप इरिटेट होते हैं, आप रिएक्ट करते हैं तो प्रॉब्लम होती है। ये केतु सीधा सप्तम को देख रहा है, ये पार्टनर का भाव है शादीशुदा लोगों के लिए। यहाँ पर राहु जो है वो सप्तम में है, ये सेपरेटिव इफेक्ट देने वाला ग्रह है। जब सेपरेटिव इफेक्ट देने वाला ग्रह सप्तम में जाता है तो आपसी तालमेल बिगड़ता है, रिश्ते टूटते हैं और समस्या क्रिएट होती है। तो इस भाव के लोगों जो जातक हैं उनके लिए एक स्थिति अच्छी ये बनी है कि शुक्र दो अक्टूबर को यहाँ से ट्रांजिट करके यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर देखेंगे शुक्र इस भाव के कारक भी हैं, इस राशि के लिए इस भाव के मालिक भी हैं, सप्तम के मालिक भी हैं। तो यहाँ पर आकर शुक्र प्रोटेक्ट कर रहे हैं तो चीज़ें थोड़ी सी अच्छी होंगी, बेटर होंगी। जो ऑलरेडी सिचुएशन चल रही थी उससे ज़्यादा थोड़ा सा स्थिति जो है वो अच्छी हो जाएगी। दूसरी बात यह है, ये भाव जो है वो कुटुंब का भाव होता है।
जी।
इस भाव के मालिक वक्री चल रहे थे, यहाँ पर मार्गी हो जाएंगे तो ये स्थिति अच्छी हो जाएगी। मोटे तौर पर यदि हम मिलाकर चलते हैं तो एक मंगल की दृष्टि यहाँ पर पड़ रही है वाणी वाले भाव में, थोड़ा सा नियंत्रण में रहेंगे चीज़ें, अपनी वाणी थोड़ा सा नियंत्रण में रहेगी या मन को संयम में रखेंगे तो चीज़ें बहुत ज़्यादा गड़बड़ होती नज़र नहीं आ रही हैं।
जी, तो इसी के साथ बढ़ते हैं आगे और बात करेंगे उपायों की। नरेश जी, उपाय जो हमारी जिंदगी में बहुत काम आते हैं कि वृश्चिक राशि वाले जो जातक हैं क्या उपाय कर सकते हैं?
देखिए नेहा, ये जो वृश्चिक राशि है इसके लिए गुरु जो है धन भाव के भी मालिक हैं, पंचम के भी मालिक हैं।
जी।
नेहा, ये जो भाव होते हैं कुंडली में लगन, पंचम और नवम, ये त्रिकोण के भाव होते हैं। त्रिकोण के मालिक का अच्छी स्थिति में होना बहुत अच्छा होता है। यदि ये ये जातक कोई भी कोई भी आपकी कुंडली में महादशा चल रही है, अंतर्दशा चल रही है, या कोई मायने नहीं रखता, आप लोग गुरु का उपाय करेंगे तो आप निश्चित तौर पर जो है वो आपको उसका फ़ायदा मिलेगा, फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। उसका कारण यह है, गुरु इस भाव के कारक हैं, इस भाव के मालिक भी हैं। ये फाइनेंस के कारक हैं गुरु। यहाँ पर आपकी कुंडली में धन भाव के मालिक हैं। और गुरु किसको रिप्रेजेंट करते हैं? फलदार पेड़ों को, फलदार पेड़। पेड़ दो तरह के होते हैं, एक वो, एक पेड़ वो होते हैं जो फल नहीं देते, एक पेड़ वो होते हैं जो फल देते हैं। यदि आप कोई एक पेड़ लगाते हैं जिसके ऊपर फल आता हो, कोई भी हो सकता है आपका, चाहे वो अमरूद का पेड़ हो सकता है, लीची का पेड़ हो सकता है, कोई भी मीन्स किसी भी तरह का फल आता है। आजकल तो नेहा हम नर्सरी में जाते हैं तो वो लोग ऐसे सीड दे देते हैं कि आप गमले में लगाते हैं तो गमले में भी अमरूद उग जाते हैं, स्ट्रॉबेरी उग जाती है, छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आसानी से लग जाती है।
जी। जी।
तो आप एक पेड़ लगाइए कोई भी, ऐसे पहले ये होता था कि दस साल बाद आम आ रहे हैं, दस साल बाद आपकी फसल उग रही है या सेब आ रहे हैं। आजकल पेड़ ऐसे आ गए हैं, बड़ी एडवांस टेक्नोलॉजी है, दो साल बाद आपको सेब जो है वो मिल जाता है।
मिल जाता है।
और ऐसा सेब आ, आ, का सीड आ रहा है जो आप ग्राउंड में भी लगा सकते हैं, मैदानी इलाकों में लगा सकते हैं, नहीं तो इसको चिलिंग आवर चाहिए होते हैं।
जी।
तो कोई भी एक फल का पेड़ लगाइए, आप जैसे जैसे वो पेड़ बढ़ेगा उसके ऊपर फल आने शुरू होंगे, आपको उसका फल मिलना शुरू हो जाएगा अर्निंग्स के रूप में। तो एक तो दो चीज़ें करेंगे आप, एक पर्यावरण की सेवा कर देंगे, एक आपके घर में फ्रूट फ्री आ जाएगा, तीसरा आपका उपाय हो जाएगा, धन जो है वो आपका फ्लो बढ़ जाएगा। तो गुरु का उपाय आपको निश्चित तौर पर ज़रूर करना चाहिए वृश्चिक राशि के जातकों को खास तौर पर।
जी, तो ये था Monthly Rashifal में वृश्चिक राशि का हाल। इसी के साथ इस सीरीज में अगले एपिसोड में हम बात करेंगे धनु राशि की। जुड़े रहे हमारे साथ। धन्यवाद।
नमस्कार।